बोजपुरी सुपस्टार पवन सिंग क्या जाएंगे बिग बॉस के घर में जी हाँ बिग बॉस 14 की तैयारियां शुरू हो चुकी हैं बोजपुरी जगत से किसी के जाने की खबर आ रही है क्यूंकि आपको तो पता ही होगा बिग बॉस 13 कितना पॉपुलर रहा है और बिग बॉस 13 में ही खेसारी लाल यादो गये थे खेसारी लाल यादो को बिग बॉस 13 का सबसे बेस्ट कंटेंडर बताया गया था जी हाँ कि ये कहा गया था कि उनके जैसा कोई कंटेंडर बिग बॉस के घर में था ही नहीं क्योंकि खेसारी एक मात्र ऐसे कंटेंडर थे जिन्होंने न गाली दी और न किसी से गाली खाई और खेसारी लालियादों की तारीफ करते तो सल्मान खान ने उन्हें सजन पुरुस तक कह दिया था फिर खेसारी जैसे ही बिग बॉस के घर से बाहर आये तो सल्मान खान ने उन्हें कहा कि वो उनसे मिलेंगे जरूर खेर अब बात ये चल रही है कि क्या सल्मान खान के शो में पवन सिंग भी जाएंगे जी हाँ पहले कुछ समय पहले ही पवन सिंग ने यूटूब को दिये एक इंटरव्यू में यानि के एक यूटूब चैनल को दिये इंटरव्यू में ये कहा था कि सल्मान खान के साथ वो जल्द ही नजर आएंगे और उनके साथ कुछ प्रोजेक्स की बात चल रही है कहीं वो प्रोजेक्स ये तो नहीं है कि वो बिग बॉस के घर में आएंगे अब इसकी क्लिरिफिकेशन तो नहीं हुई है लेकिन ये कयास जरूर लगाये जा रहे हैं कि पवन सिंग को भी ओफर किया जा सकता है बिग बॉस के घर में जाना या फिर दूसरी कंटेंडर अक्षरा सिंग भी हो सकती है जी हां क्योंकि ये दोनों काफी बक्स से एक दूस या आपने तो जाना है पवन सिंग जहां जाते हैं बवाल मचाते हैं तो बवाल मचाएंगे ही मचाएंगे बोचपूरी जगत की होट और मसाले दरवाज़िप के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल नभी निए है